जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जीके के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। वीडियो पूरा अवश्य देखना है और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। आखिरी में आपके लिए बताना कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? चार विकल्प आपके दिए गए हैं, आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताएं। लाला हरदयाल, सुभाष चंद्र बोस, मैडम कामा या फिर मदन लाल धींगरा। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर लाला हरदयाल आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है आपसे, लोक से लोक लेखा समिति का गठन कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर दो है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यहाँ पर आपका सही आंसर है लोक लेखा समिति का गठन पूछा है तो 1921 ईस्वी में हुआ था। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि माध्यमिक कारिका के रचयिता कौन है? नागार्जुन है या असंग है या वसुबंधु है, धर्मकीर्ति है। तो क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? तीन का राइट आंसर है नागार्जुन। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा है देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पूछा है कि गो, गोखुर या चाप ओक्स व झील जो है कहाँ पाई जाती हैं? ये ये झील जो है पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती हैं, समुद्र के किनारे, समतल मैदानी भागों में या गहरी नदी के किनारे। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है समतल मैदानी भागों में ये झीलें पाई जाती हैं। तो विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे पूछा है पवन की गति मापने का यंत्र क्या कहलाता है, ये बताइए। क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का सही आंसर आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है कि पवन की गति मापने का यंत्र क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है पवन वेग मापी, यानी कि विकल्प नंबर आपका चार यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छः क्या पूछा है देखिए कि मानव शरीर किन पांच तत्वों से बना है, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, बताइए। मानव शरीर किन पांच तत्वों से बना है? तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी, वायु, पृथ्वी, अग्नि, आकाश, जल। ये जो है पांच तत्वों से बना है मानव शरीर। तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह पूछा है, देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है यहाँ पर कि चिप्स के थैले में कौन सी गैस भरी जाती है, ये आपको बताना है। Carbon dioxide, hydrogen, nitrogen, oxygen. Question number सात है और सात का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? चिप्स के थैले में कौन सी गैस भरी जाती है? तो आपका सही आंसर है नाइट्रोजन, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर होगा नाइट्रोजन। बिल्कुल सही, नाइट्रोजन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है तो देख लेते हैं, भारत में हरित राजमार्ग नीति कब शुरू की गई? क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है, भारत में हरित राजमार्ग नीति कब शुरू की गई? 2015 में, 2017, 2019 या 2020 में? तो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर आठ का विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है, यानी कि 2015 में भारत में हरित राजमार्ग नीति शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे पूछा है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु क्या होती है? अंठावन वर्ष होती है, साठ वर्ष, बासठ वर्ष या पैंसठ वर्ष? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो सेवानिवृत्ति की आयु होती है वह कितनी होती है? पैंसठ वर्ष, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस आपसे पूछा है, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करता है? उपराष्ट्रपति को या फिर लोकसभा उपाध्यक्ष को, प्रधानमंत्री को या भारत के मुख्य न्यायाधीश को? क्वेश्चन नंबर दस है और दस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि उपराष्ट्रपति को। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा, उपराष्ट्रपति बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर पूछा है, अशोक के सारनाथ स्तंभ पर कौन सा पशु चित्र अंकित नहीं होता? नहीं पूछा है आपसे घोड़ा, हाथी, शेर या गेंडा। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है ग्यारह और ग्यारह का सही आंसर है गेंडा, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह पूछा है कि सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? तो बताइए, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आपका बारह है, सुदर्शन जो झील है, सुदर्शन झील, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि पुष्यगुप्त वैश्य ने। तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। अश्वघोष का जन्म कहाँ पर हुआ था बताइए? संकेत, साकेत, शक्तिनगर, भक्तिनगर। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तेरह है और तेरह का सही आंसर बताना है, अश्वघोष का जन, जन्म कहाँ हुआ था? तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि साकेत आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या पूछा है देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे पूछा है, अश्वघोष किस शासक का समकालीन था? चंद्रगुप्त प्रथम, कनिष्क, स्कंदगुप्त या हर्षवर्धन?
महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह और आपका सही आंसर है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर। तो अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो कनिष्क आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह है कि 1906 में मुस्लिम लीग का गठन किस स्थान पर किया गया था? ये आपके लिए बताना है। मुल्तान में, ढाका में, देवबंद में, पेशावर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और पंद्रह का सही आंसर बताइए। 1906 में मुस्लिम लीग का गठन किस स्थान पर किया गया था? तो ढाका आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर अपन ने जीके के यहाँ पर देखे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण थे। कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।